Hello guys, welcome to Manan classes. आज हम इस वीडियो में एक्सरसाइज सेवन डी के बारे में डिस्कस करेंगे। ये इस चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है और अपन स्टार्ट करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के बारे में। तो वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए और वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका ये रहा। इसमें आपको क्या गिवन है, ए अपॉन बी का रेशियो गिवन है, थ्री अपॉन फाइव लिख सकता हूं मैं इसको। यहां से मैंने एक चीज बताई थी आपको, यदि रेशियो गिवन है तो ए की वैल्यू क्या होगी, ए इक्वल टू होगा एक कांस्टेंट वैल्यू से मल्टीप्लाई करके ऊपर वाली वैल्यू। बी की वैल्यू यहां से कितनी होगी, फाइव के। ये मैं लिख सकता हूं। या तो इन दोनों का यूज कर सकते हो या फिर आप डायरेक्ट इस वाली वैल्यू में ये डायरेक्ट वैल्यू पुट कर सकते हो। देखो मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, इसको मैं क्या लिख सकता हूं वो देखिए, ten A plus three B upon में five A plus two B, ये मैं इसको लिख सकता हूँ। ये रेशियो की बना तो अपन इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब देखो यदि मैं बी को कॉमन निकाल लूँ तो कितना आ जाएगा, बी को मैं ऊपर से कॉमन निकाल लूँ तो ten A upon B plus में थ्री अपॉन में, यहाँ से कॉमन निकालेंगे बी को कितना, five into A upon B plus में टू आ जाएगा, बी से बी कैंसिल आउट। अब देखिए ten into A upon B की वैल्यू क्या है, थ्री अपॉन फाइव प्लस में कितना थ्री अपॉन में five into A upon B की वैल्यू कितनी है, थ्री अपॉन फाइव, तो थ्री अपॉन में फाइव प्लस टू, इससे मैं कैंसिल आउट करूंगा टू, इससे cancel out one, two into three कितना सिक्स प्लस में थ्री अपॉन में थ्री प्लस टू। अब तो आप कर ही सकते हो कितना आएगा, नाइन अपॉन में फाइव। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की मैं बात करूं तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सेम इसी की तरह है, बस रेशियो दिया हुआ है, इसकी इक्वल ये प्रूव करना है, यानी ये वाली वैल्यू गिवन है, ए एक्स अपॉन वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखिए five x plus six y ratio given है तो मैं इसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं इसको, इक्वल टू कितना एट अपॉन में नाइन, ठीक है। अब आगे देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो इस नाइन का इसके साथ मल्टीप्लाई होगा कितना फोर्टी फाइव एक्स, इस नाइन का इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो कितना आ जाएगा fifty four, fifty four y equal to eight का एट के साथ में सिक्सटी फोर एक्स इसके साथ में होगा तो प्लस फोर्टी वाई ये आ जाएगा। अब देखिए 45 को मैं इधर लेके आऊँगा तो 64x x minus forty five x, यहाँ पे कितना 44y है माइनस ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो कितनी 40y लिख सकते हैं। 44 में से 40y जाएगा कितना, माइनस का फोर प्लस का 14y आ जाएगा रिमेनिंग। ऐड करके देखना आ रहा है ना, ठीक है। फिर इसमें से 14 माइनस नाइन कितना, 5 कितना 9, और ये कितना आ जाएगा 16x। इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ कि 14 ये 19 इधर आएगा तो अपॉन में 19 इक्वल टू ये y इधर आएगा तो कितना आएगा अपॉन में y, और इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ x upon y equal to fourteen upon में 19। ये आपका, इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ वो देखिए, x ratio y equal to fourteen ratio nineteen, ये अपन इसी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं इसके, देखिए नेक्स्ट क्या आपका question number third. Question number third में x Ratio y की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। ये Ratio गिवन है तो सबसे पहले मैं इसी को लिखता हूँ three x minus four y upon में two x minus three y equal to five x minus six y upon में four x minus five y, ये कर देंगे। आपको निकालना क्या है एक्स Ratio वाई, तो रिड्यूस करना पड़ेगा। रिड्यूस कब होती है ये वाली वैल्यू, जब मैं कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो अप्लाई कर दूं। तो applying by componendo and dividendo ये मैं अप्लाई कर सकता हूं। यदि मैं इसमें अप्लाई करूं तो ऊपर वाली क्वांटिटी सेम ऊपर नीचे, ठीक है। इस वाली क्वांटिटी को यहां पे तो ऐड करना है, यहां पे क्या करना है माइनस, यहां पे मैं ऐड कर दूं तो टू एक्स माइनस थ्री, यहां पे ये वाली वैल्यू ऐड माइनस करूंगा तो ये माइनस टू एक्स, ये minus minus plus three y, ये मैं इसको रिप्रेजेंट कर सकता हूं। आगे देखिए इसको क्या लिख सकते हैं five x minus six y, इधर किया तो इधर भी होगा, अपॉन में five x minus six y, नीचे वाली क्वांटिटी को ऐड और नीचे माइनस, तो कितना four x minus five y, यहाँ पे करेंगे तो कितना four x plus five y, ये वाली वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी। अब करते हैं अपन, देखिए कुछ कट रहा है तो काटते हैं, नहीं कट रहा तो देखो थ्री प्लस टू कितना five x minus four minus three कितना माइनस का सेवन वाई अपॉन में three x minus two x कितना X, minus four plus three Y कितना, माइनस का वाई इक्वल टू, वहाँ पे देखिए कितना नाइन एक्स, फिर माइनस सिक्स और माइनस फाइव कितना, माइनस का इलेवन वाई अपॉन में फाइव माइनस फोर एक्स कितना, एक्स, माइनस सिक्स और प्लस, तो ये कितना जाएगा माइनस का वाई। देखो नीचे सेम है, इक्वल के फॉर्मेट में कैंसिल आउट कर सकते हैं। रिमेनिंग वैल्यू कितनी, five x minus seven Y equal to nine x minus eleven Y, ये वैल्यू रिमेनिंग अपने पास में रह जाएगी। अब मैं इस इलेवन वाई को इधर लाऊंगा, क्यों बड़ी वैल्यू है, इधर लाते हैं पॉजिटिव बनाते हैं, ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो कितना प्लस का इलेवन वाई माइनस का seven Y equal to nine x, ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो कितना माइनस का five x, eleven minus four seven कितना फोर वाई इक्वल टू ये कितना आ जाएगा आपका फोर एक्स। तो ये लो, अब इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे तो वन एक्स अपॉन में वाई लिख सकते हैं ना, ये वाई इधर आएगा तो यहाँ पे तो रिमेनिंग वैल्यू वन ही रहेगा। अब इसी वाली क्वांटिटी को मैं क्या रिप्रेजेंट कर सकता हूँ कि एक्स रेशियो वाई की वैल्यू कितनी, वन रेशियो वन के अंदर रिप्रेजेंट हो जाएगी। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। तो क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है, डायरेक्ट जल्दी करते हैं अपन, फास्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है, इट डुप्लीकेट रेशियो फाइंड करना है आपको कि रू two root two ratio three root five, इसका क्या करना है आपको, डुप्लीकेट रेशियो निकालना है। अब डुप्लीकेट जानते हैं अपन क्या, इन्हीं का स्क्वायर कर देंगे। तो देखिए थ्री रूट टू रेशियो, चलो ये मैं यहीं पे कर देता हूँ, इसका स्क्वायर हो जाएगा और इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। डुप्लीकेट तो वही होता है कि जो वे-, जो रेशियो गिवन है उसका स्क्वायर। तो देखिए इसका टू का स्क्वायर कितना फोर, रूट टू का स्क्वायर कितना टू, ये आपका रेशियो है, और थ्री का नाइन, रूट फाइव का स्क्वायर कितना फाइव, कैंसिल आउट कुछ हो नहीं रहा है तो एट रेशियो फोर्टी फाइव, ये आपका फर्स्ट। सेकंड देखिए, सेकंड है ट्रिप्लिकेट रेशियो ऑफ, किसका triplicate, two A ratio three B का। ट्रिपलेट का मतलब क्या होता है, इनका क्यूब, तो इसका क्या करेंगे क्यूब, इसका भी क्या करेंगे क्यूब, टू का क्यूब कितना एट, ए का क्यूब कितना ए क्यूब, रेशियो थ्री का क्यूब कितना ट्वेंटी सेवन, बी का क्यूब कितना बी क्यूब, ये आपका ट्रिप्लिकेट आ जाएगा। थर्ड देखिए, थर्ड क्या गिवन है, सब डुप्लीकेट रेशियो ऑफ नाइन एक्स स्क्वायर ए की power four ratio twenty five X Y, Y की पावर सिक्स बी की पावर टू, बी की पावर टू, ये गिवन है। क्या करना है आपको, सब डुप्लीकेट Ratio. सब डुप्लीकेट में क्या करते हैं, जो वैल्यू गिवन है उनका स्क्वायर रूट, तो ये लीजिए, इसका भी स्क्वायर रूट। अब यहाँ से जो वैल्यू आएगी वही क्या आएगी, सब डुप्लीकेट वैल्यू आ जाएगी। तो देखिए सबसे पहले नाइन का रूट होगा कितना, थ्री, एक्स स्क्वायर का रूट होगा तो कितना, एक्स, ए की पावर फोर का रूट होगा वन बाई टू है, कैंसिल आउट करेंगे तो एक स्क्वायर आ जाएगा, इक्वल टू ट्वेंटी फाइव का रूट कितना, फाइव, वाई की पावर सिक्स का रूट कितना, वाई क्यूब, बी, बी का स्क्वायर दिया हुआ इसका रूट करेंगे तो कितना, बी। ये आपका सब डुप्लीकेट Ratio आ जाएगा। फिर ये आपका किया हुआ है, अपन कर सकते हैं इनको, आप कर भी सकते हो खुद भी। इसका फोर्थ की बात करूं, सब ट्रिप्लिकेट Ratio किसका, two upon two sixteen ratio three forty three. क्या निकालना है, सब ट्रिप्लिकेट Ratio. क्या करेंगे, क्यूब रूट करेंगे इसका। तो क्यूब रूट कैसे करते हैं, ऐसे दो सौ सोलह का क्यूब रूट कितना, सिक्स, तीन सौ तैंतालीस का क्यूब रूट कितना, सेवन। तो क्या Ratio बना, सिक्स रे, Ratio सेवन। ठीक है, अब अपन इसके फिफ्थ पे चलते हैं। फिफ्थ क्या, फिफ्थ क्या है इसका कि reciprocal ratio of three ratio four, इसका रेसिप्रोकल Ratio निकालना। तो रेसिप्रोकल में आपस में ये वाली वैल्यू इधर और ये वाली वैल्यू इधर, अपॉन बाई करेंगे तो वही आएगा, लेकिन आप तो डायरेक्ट याद रखो ना। तो फोर अपॉन में थ्री इसका क्या आ जाएगा, रेसिप्रोकल आ जाएगा। फिर इसके इसी का सिक्स्थ की बात करूं तो सिक्स्थ क्या आपका कि Ratio कंपाउंडेड और duplicate ratio of five ratio six. देखो आपको कंपाउंड Ratio निकालना है, तो कंपाउंड Ratio आपको फाइंड करना है यहाँ पे। तो कंपाउंड के अंदर आपको सबसे पहले ये लिखा हुआ है कि ऑफ the duplicate Ratio, तो फाइव Ratio सिक्स का डुप्लीकेट Ratio कितना, ट्वेंटी फाइव Ratio थर्टी सिक्स आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद में ये बोला हुआ है आगे कि रेसिप्रोकल Ratio, तो रेसिप्रोकल किसका, ट्वेंटी फाइव Ratio फोर्टी टू, इसका रेसिप्रोकल कितना, फोर्टी टू Ratio ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। फिर बोला है कि सब डुप्लीकेट Ratio किसका, थर्टी सिक्स Ratio फोर्टी नाइन, इसका सब डुप्लीकेट कितना होगा, इसका रूट कीजिए सिक्स और इसका रूट करेंगे तो कितना, सेवन। इन सारी जो जो Ratio आया है इन्हीं का क्या ना निकालना आपको, कंपाउंड Ratio. तो इनका मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा, twenty five into forty two into six ratio thirty six into twenty five, twenty five into seven. देखिए फोर ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव कैंसिल आउट, इससे कितना सिक्स, सिक्स इंटू सिक्स कितना थर्टी सिक्स, और ये वाली वैल्यू कैंसिल आउट, कितना आ जाएगा वन Ratio वन। तो इन सारी वैल्यू देखो, मैं एक बार दोबारा बता रहा हूं आपको, निकालना क्या है कंपाउंड रेशियो। कब निकालना है, जब फाइव Ratio सिक्स का डुप्लीकेट रेशियो गिवन है, इस वाली वैल्यू का रेसिप्रोकल रेशियो गिवन है, इसका क्या है सब डुप्लीकेट रेशियो गिवन है, तब आपको कंपाउंड रेशियो निकालना है। तो कंपाउंड रेशियो के लिए मैंने आपको बताया था कि A ratio B comma B ratio C and D कर देते हैं यहाँ पे, ई Ratio एफ गिवन है, तो इसका मल्टीप्लाई इसके साथ में, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ में, रेशियो इसका मल्टीप्लाई इसके साथ में और इसका मल्टीप्लाई इसके साथ में। तो मैंने यही किया, इन सब का मल्टीप्लाई, इन सब का मल्टीप्लाई, और तो उसका वैल्यू कितना आया वन Ratio वन। ये क्या आपका कंपाउंड रेशियो है। तो वीडियो को पॉज करके आप नोट डाउन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्वेश्चन नंबर फाइव के आपका एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है सबसे पहले। इनका रेशियो गिवन है, क्या है टू प्लस थ्री अपॉन में फाइव एक्स, ये आपका प्लस है शायद, एक मिनट, ये माइनस आपका, और थर्टी एट, तो ये आ जाएगा माइनस का thirty eight equal to is the duplicate ratio of, यानी इनका क्या है ये डुप्लीकेट है, तो इनको भी डुप्लीकेट बनाना पड़ेगा। इस उसका डुप्लीकेट बनाऊंगा तो कितना रूट फाइव का होल स्क्वायर अपॉन में रूट सिक्स का होल स्क्वायर, ये मैं लिख सकता हूँ। अब देखिए टू प्लस थ्री, ये वाली वैल्यू इधर मल्टीप्लाई होगी तो कितना रूट सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो सिक्स इक्वल टू, इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना फाइव, तो फाइव एक्स माइनस का थर्टी एट। अब सोल्व कर देते हैं, इन दोनों का मल्टीप्लाई ट्वेल्व एक्स, इसका और इसका multiply eighteen equal to twenty five x, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस का जीरो फिफ्टीन वन नाइन्टी, ठीक है वन नाइन्टी। आगे देखिए ये ट्वेल्व इधर आएगा तो ट्वेंटी फाइव एक्स माइनस का ट्वेल्व एक्स, फिर एटीन प्लस ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो पॉजिटिव, टोटल वैल्यू ऐड करेंगे तो कितना हंड्रेड टू टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड एट आ जाएगा इक्वल टू, माइनस करेंगे तो कितना थर्टीन एक्स, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आएगा x equal to eight eight, कितना आ जाएगा यहाँ पे एट अपॉन में थर्टीन। अब देखो कट रहा है तो काट दो, कट रहा है ना, कितने से, वन सेवन सिक्स, सिक्सटीन से ये कट जाएगा। कितने से कट जाएगा आपका, ये सिक्सटीन से, तो देख लिए one seven eight, seventy eight आ जाएगा, और उसको हम डिवाइड करेंगे तो सिक्स बार चला जाएगा डिवाइड, तो यानी आपका ये सिक्सटीन इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं, इसको देख लीजिए क्या गिवन है, two x plus one upon में थ्री एक्स प्लस थर्टीन, इनका क्या गिवन है, सब डुप्लीकेट रेशियो, इसका सब डुप्लीकेट रूट नाइन, ये सब डुप्लीकेट है तो इनको भी तो सब डुप्लीकेट बनाना पड़ेगा। तो सब डुप्लीकेट कब बनेगा, जब इनका और इसका रूट कर दूं तो सब डुप्लीकेट बन जाएगा। अब देखिए ये वाली वैल्यू तो इसके साथ मल्टीप्लाई, तो ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो रूट ट्वेंटी फाइव, और रूट ट्वेंटी फाइव की वैल्यू कितनी, five into two x plus one equal to इसकी वैल्यू थ्री, और ये कितना थ्री एक्स प्लस में थर्टीन, मल्टीप्लाई कर दीजिए कितना ten x plus five equal to nine x plus तेरह ती उनचालीस, कितना आ जाएगा ten x minus nine x equal to thirty nine minus five, कितना आएगा x equal to ten x minus nine कितना x, thirty nine minus five कितना थर्टी फोर। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। तो मैं आंसर देख लेता हूँ, इसका थर्टी फोर है, तो ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर। अब चलते हैं अपन इसके थर्ड पार्ट पे। तो देखिए थर्ड पार्ट, वीडियो पॉज करके आप नोट डाउन करते रहना। इसका जो थर्ड पार्ट है वो क्या है, three x minus seven upon में four x plus three, ratio given है, ऐसे लिख सकता हूँ इक्वल टू। अब देखो ये इक्वल कब होगा, जब इसका क्या गिवन है, सब ट्रिप्लिकेट किस किसका एट अपॉन का ट्वेंटी सेवन। अब इन दोनों को इक्वल बनाना है, तो ये कौन सी वैल्यू है, ट्रिप्लिकेट वैल्यू है, किसकी है, इसी की है, तो इनको भी तो सब ट्रिप्लिकेट बनाना पड़ेगा। तो इसको मैं बनाऊंगा तो क्या करेंगे, क्यूब रूट, और इसका भी क्या करेंगे, क्यूब रूट। तो देखिए ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट कितना, थ्री, इसके साथ मल्टीप्लाई, तो three x minus seven equal to eight का क्यूब रूट कितना, टू, और इधर से four x plus three multiply कर दीजिए, कितना आ जाएगा नाइन एक्स माइनस का twenty one equal to eight x plus six, ये आ जाएगा। आगे देखिए, आगे मैं क्या लिख सकता हूँ, nine x minus eight x equal to six, ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो पॉजिटिव कितना आएगा ट्वेंटी सेवन, किसकी वैल्यू वन एक्स की, तो एक्स की वैल्यू कितनी ट्वेंटी सेवन। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अब करते हैं अपन इसका next question, question number fifth देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या, सिक्स्थ क्या कह रहा है कि what quantity must be added to each term. तो सबसे पहले वोट क्वांटिटी ऐड कर रहे हैं तो लेट कर लो, कौन सी, let added quantity, added quantity है, नंबर है, आपकी मर्जी है, जो आप करो तो वो कर लो न। क्वांटिटी कितनी मान लो, एन मान लेता हूं, यानी एक नंबर मैं ऐड कर रहा हूं एन, किसमें ऐड कर रहे हो, each term of ratio x upon y, इसमें आप ऐड कर रहा हूं हर टर्म के अंदर, कर दिया। उसके बाद so that it may become equal to C upon D, C upon D, यानी क्या बोला है, ये वाली क्वांटिटी इस रेशियो में, कौन से रेशियो में, इस रेशियो में ऐड हो जाए तो उसका रेशियो किसमें चेंज हो जाएगा, सी अपॉन डी। तो फाइंड दिस क्वांटिटी, तो ये आपको फाइंड करना है। तो सबसे पहले मैं क्या कर दूं, क्रॉस मल्टीप्लाई, सी डी है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो D x plus N D equal to, इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो C Y plus C N ये हो जाएगा। एन की वैल्यू निकालनी है आपको, तो देखो एन डी ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो माइनस का C N equal to C Y, ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो डी एक्स हो जाएगा। अब यहाँ से कॉमन कितना आ रहा है, एन, तो remaining D minus C equal to C Y minus D X. यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, C Y minus D X upon में डी माइनस सी, ये आपके एन की वैल्यू आ जाएगी। आंसर मैं इसका देख लेता हूँ, आंसर इसका क्या आ रहा है, C Y minus D X D minus C, ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है कि a human reduce to her weight in the ratio, एक ह्यूमन का जो वेट है वो रिड्यूस हो रहा है सेवन रेशियो टू फाइव। तो देखो पहले इतना था, अब कितना हो गया आपका, फाइव हो जाएगा, रिड्यूस हो रहा है, ठीक है ना। इंक्रीज होता तो ऐसे होता इंक्रीज, तो ये था आपका। फिर ये बोला है कि what does her ratio become the original. अब ओरिजिनल कितना है, एट्टी फोर, एट्टी फोर है। इसमें मान लो मैं रिड्यूस करवा दूं, यहां पे लेट कर लेना कि लेटेड let reduce weight of human कितना है, एक्स है, तो यहां पे इसका रेशियो एक्स। अब देखो ये वाली क्वांटिटी इसमें रिड्यूस होके एक्स में आके इसका रेशियो क्या बन जाता है, सेवन रेशियो फाइव। समझ में आया होगा। अब अपन लिख सकते हैं eighty four upon x equal to seven upon five.
ये तो इधर मल्टीप्लाई, तो 84 फोर इंटू फाइव इक्वल टू ये x है वो इधर जाएगा तो x यहाँ पे आ जाएगा और ये सेवन इधर आएगा तो अपॉन में सेवन आ जाएगा, कट रहा होगा, इससे काट देंगे कितना आ जाएगा वन टू और बारह पंजो साठ, तो सिक्सटी, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटी। समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में क्या बोल रहा है अगला, क्वेश्चन नंबर एट है कि if fifteen two x square minus y square equal to seven x y, क्या निकालना है, एक्स Ratio वाई की वैल्यू यहाँ पे निकालनी है, एक्स Ratio वाई की वैल्यू आपको निकालनी है। और अगले ने बोला है कि एक्स एंड वाई क्या आपके पॉजिटिव नंबर है, क्या आपके पॉजिटिव नंबर या are positive, both are positive. तो देखिए ये आपका एट क्वेश्चन है। इस एट वाले क्वेश्चन में एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है आपको। तो सबसे पहले क्या लिख सकता हूं मैं, देखिए two x square minus y upon में एक्स वाई इक्वल टू, अब देखो मैंने ये एक्स वाली वैल्यू इधर ले आया अपॉन में, रिमेनिंग वैल्यू कितनी है सेवन, अपॉन में ये उधर जाएगा तो कितना फिफ्टीन लिख सकता हूं मैं, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, अब मैं इसको क्या लिख सकता हूं, टू एक्स स्क्वायर अपॉन में x y minus y square upon में x y equal to seven upon five fifteen, ये मैं इसको लिख सकता हूँ। इस एक्स से ये एक्स कैंसिल आउट, इस वाई से ये वाई कैंसिल आउट, तो two x upon y equal to, इसको क्या लिख सकता हूँ, ध्यान से देखिए, y अपॉन में x equal to seven upon में फिफ्टीन। अब लेट करके इसको क्या मान लूँ, x upon y equal to को मैं t मान लेता हूँ, तो y अपॉन x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन अपॉन में t, ये आ जाएगी ना, रेसिप्रोकल कर रहे हैं इसका। यहां पे मैं वैल्यू पुट कर दूं तो two t minus one upon t equal to ये फिफ्टीन है, सेवन अपॉन में फिफ्टीन, ये मैं इसको लिख सकता हूँ। अब एलसीएम कितना टी, यहाँ पे कितना two t square minus one equal to seven upon में फिफ्टीन। ठीक है, ये फिफ्टीन इधर मल्टीप्लाई होगा तो fifteen two t square minus one equal to seven t, ये टी इधर मल्टीप्लाई। अब इस फिफ्टीन को मैं अंदर मल्टीप्लाई करूं तो देखो कितना आ रहा है, फिफ्टीन इंटू टू कितना, थर्टी टी स्क्वायर माइनस का ये वाली वैल्यू इधर आएगी माइनस का फिफ्टीन और ये वाली वैल्यू इधर आएगी तो कितना आ जाएगा माइनस का seven t equal to zero. और इसी को मैं लिख सकता हूँ thirty t square minus seven t और minus fifteen equal to zero. अब ये टी वेरिएबल के अंदर क्या है आपकी Quadratic इक्वेशन, तो क्वाड्रेटिक तो पूरा फॉर्म अपन चैप्टर पढ़ लिया है तो वो आप कर सकते हो मैं भी। अब मैं यदि मैं इसकी बात करूं इसको सोल्व करने की, तो देखो सोल्व करते हैं थर्टी टी स्क्वायर, इसके ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिनका सम कितना minus seven, product thirty into minus fifteen कितना फोर फिफ्टी, माइनस का फोर फिफ्टी क्या आना चाहिए प्रोडक्ट। तो ऐसे वैल्यू कौन सी है देखिए माइनस का ट्वेंटी फाइव, या फिर आप यहाँ पे ऐसे कर दो कितना आ जाएगा माइनस का twenty five t plus eighteen t, देख, देख लीजिए आ जाएगा, और माइनस का फिफ्टीन इक्वल टू जीरो। यहाँ से और यहाँ से कॉमन निकालते हैं, यहाँ से कॉमन कितना आ रहा है, कितना आ जाएगा सिक्स। तो देखिए यदि मैं सिक्स को कॉमन निकाल दूं, सिक्स आ जाएगा ना, सिक्स कॉमन निकालेंगे तो फाइव टी, फाइव को ही कॉमन निकालना पड़ेगा, ये तो फाइव कॉमन निकालेंगे तो सिक्स टी और यहाँ पे फाइव टी कॉमन निकालो यहाँ से, रिमेनिंग वैल्यू सिक्स टी और यहाँ पे कॉमन निकालेंगे तो कितना फाइव आ जाएगा। अब यहाँ से भी कॉमन कितना निकालें, प्लस का कितना निकालें, थ्री निकाल देते हैं, तो थ्री कॉमन आएगा तो remaining value six t minus five equal to zero. यहाँ से और यहाँ से कॉमन कितना six t minus five, remaining value कितनी five t plus three equal to zero, दोनों का मल्टीप्लाई जीरो है तो six t minus five equal to zero है या फिर five t plus three equal to zero हो सकता है। ये दोनों जीरो है, यदि ये जीरो है तो टी की वैल्यू देखिए कितना आएगी फाइव, ये इधर आएगा फाइव आ जाएगी, सिक्स टी मल्टीप्लाई में अपॉन में आ जाएगा, तो एक वैल्यू तो ये आ गई अपनी कितनी फाइव अपॉन में टी, दूसरी value t equal to minus three upon में फाइव। अब टी क्या था आपका x upon y equal to five upon में सिक्स, तो ये तो नेगेटिव है तो इम्पॉसिबल है, तो पॉसिबल वैल्यू कौन सी है ये वाली, और आपको क्या निकालना था एक्स Ratio वाई की वैल्यू फाइंड करनी थी। तो इसी को मैं Ratio में फॉर्म रिप्रेजेंट करूं तो एक्स Ratio वाई की वैल्यू कितनी फाइव Ratio सिक्स, ये आपकी इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में है आपका find the fourth proportional to, इनका आपको क्या निकालना है फोर्थ proportion है, जो लेट करके मैं क्या मान लूँ Let fourth proportional equal to N, ये आप लिख देना, ठीक है ना। अब मैं फोर्थ proportion इसको ये मान लूँ तो इसको इसी वाली वैल्यू और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, two x y ratio x square equal to proportional to है, तो ये क्या हो जाएगा proportional टू का, और वो वाई स्क्वायर Ratio एन लिख सकता हूँ, क्योंकि चारों क्वांटिटी किस में आ जाएगी, प्रोपोर्शनल में आ जाएगी। और आपको क्या निकालना है, फोर्थ proportion, और इसको फोर्थ को मैंने क्या मान लिया, एन मान लेता हूँ। अब इसी वाली क्वांटिटी को क्या लिख सकता हूँ मैं, टू एक्स वाई अपॉन में x square equal to y square upon में एन। देखो ये वाली वैल्यू तो इधर मल्टीप्लाई कितना एन, यहाँ पे कितना वाई स्क्वायर, ये वाली वैल्यू यहाँ पे मल्टीप्लाई कितना टू एक्स वाई, ये वाली वैल्यू इधर मल्टीप्लाई होगी तो कितना एक्स स्क्वायर, एक पावर इस एक पावर से कैंसिल आउट, वाई की एक पावर इस वाई की दो पावर से एक पावर कैंसिल आउट, रिमेनिंग वैल्यू कितनी, ऊपर तो कितना एक्स और वाई, नीचे कितना टू, तो आपका जो फोर्थ proportion वो क्या होगा, एक्स वाई अपॉन में टू हो जाएगा। और इसका क्या निकालना है, थर्ड, तो उसी को मैं क्या मान लूँ, let, let the third proportion equal to N मान सकते हैं। थर्ड proportion एन है तो a square minus b comma a plus b and n are in, किसमें आ जाएंगे ये, कंटिन्यूअस प्रोपोर्शनल, किसमें आ जाएंगे, कंटिन्यूअस प्रोपोर्शनल के अंदर। अब ये कंटिन्यूअस में आ गए तो इनको मैं क्या लिख सकता हूं, a square minus b square upon में a plus b equal to a plus b upon में एन लिख सकते हैं, जानते हैं अपन इन चीज़ों को। अब देखिए ये तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कितना एन इक्वल टू में कितना ए प्लस बी, ये वाली वैल्यू इधर आ जाएगी तो ये वाली वैल्यू यहाँ पे तो आएगी ना, कितना आएगा a square minus b square, और ये वाली वैल्यू ऊपर चली जाएगी तो कितना ए प्लस बी। तो n equal to a plus b into में ए प्लस बी, और नीचे इसका फॉर्मूला अपन जानते हैं a minus b into a plus b, ये वाली वैल्यू इस वैल्यू से कैंसिल आउट, रिमेनिंग वैल्यू क्या है आपकी, वो एन की वैल्यू, यानी थर्ड proportion क्या आपका ये हो जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर आपका नाइन्थ का सेकंड पार्ट। चलते हैं थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट में क्या है कि मीन प्रोपोर्शनल, तो let मान लेते हैं मेन proportion कितना आपका x है, x नहीं माने क्यों, x और y में तो वैल्यू है, n ही मान लेते हैं। इनका मेन proportion है तो x माइनस वाई, मीन का मतलब बीच में, इन दोनों के बीच में कौन सा हो गया n, and x cube minus x square y are in, किस में आ जाएंगे भाई ये कंटिन्यूअस में, क्योंकि तीन वैल्यू कंटिन्यू है तो वो कंटिन्यूअस में, और कंटिन्यूअस proportion को क्या आप लिख देना कंटिन्यूअस प्रोपोर्शनल है। अब यदि ये कंटिन्यूअस प्रोपोर्शनल है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, x minus y upon n equal to n upon में x cube minus x square y, ये रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एन तो उधर मल्टीप्लाई और ये वाली वैल्यू इधर मल्टीप्लाई, तो कितना एन स्क्वायर उधर, चलो एक बार लिख देता हूं मैं इसे, x minus y into x cube minus x square into y equal to n square लिख सकते हैं। तो एन स्क्वायर इक्वल टू कितना आएगा देखो, एक्स माइनस वाई इंटू कितना कॉमन आ रहा है एक्स स्क्वायर, यहां से एक्स स्क्वायर कॉमन आएगा तो कितना एक्स माइनस है माइनस, यहां से एक्स स्क्वायर ये बाहर आ जाएगा कितना वाई, और इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर इंटू में कितना एक्स स्क्वायर। ये किसकी वैल्यू मिली एन स्क्वायर की वैल्यू। आपको चाहिए क्या एन की वैल्यू, एन की वैल्यू लाएंगे तो इधर क्या होगा रूट, तो एक्स माइनस वाई का स्क्वायर इंटू एक्स स्क्वायर है तो ये लो स्क्वायर, तो एन इक्वल टू कितना जाएगा n equal to x minus y का स्क्वायर का रूट है तो रूट करेंगे तो कितना एक्स माइनस वाई, स्क्वायर का रूट करेंगे तो एक्स, तो ये क्या आ जाएगा आपका एन की वैल्यू आ जाएगी, यानी मेन proportion आ जाएगा इन दोनों वैल्यू के बीच में। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। चलते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन पे। तो देखिए टेंथ वाले क्वेश्चन, टेंथ में ये बोला हुआ है आपको कि फाइंड द टू नंबर, तो लेट जो टू नंबर है उसी को मान लेता हूं, let two number equal to A and B मान लिया, ठीक है। अब इन्हीं को तो फाइंड करना है आपको, such that the mean proportion between them, इन दोनों का जो मीन है वो कितना है फोर्टीन है, मीन है तो बीच में आएगा। अब ये तीनों तीनों किस में आ जाएंगे कंटिन्यूअस में हो जाएंगे, और ये कंटिन्यूअस में हो जाएंगे तो इन्हीं को मैं क्या लिख सकता हूँ ए अपॉन में फोर्टीन इक्वल टू फोर्टीन अपॉन में बी, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कितना A B equal to fourteen का square, A B equal to fourteen का स्क्वायर कितना वन नाइन्टी सिक्स। ऐसा क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है आपका, देखना उसको भी। अब अपन अपने अकॉर्डिंग वैल्यू यहां से निकालते हैं। सेकंड कंडीशन करते हैं, देखिए सेकंड कंडीशन क्या आपकी इसकी कि third proportional to them is 12, यानी इन्हीं का थर्ड proportion, तो इन्हीं का थर्ड proportion ऐसे ही होगा कि इनका कितना आपका थर्ड proportion 112। तो ये थर्ड proportion ये है, तो ये किस में आ जाएंगे, कंटिन्यूअस में हो जाएंगे। तो ये कंटिन्यूअस में हो गए तो इनको मैं क्या लिख सकता हूँ, A upon B, B upon में 112। क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो 112 A equal to B square आ जाएगा ये। अब देखिए B square equal to 112 into A, A की वैल्यू यहां से निकाल लेंगे, ए की वैल्यू कितनी आएगी 196 अपॉन में बी, तो कितना आ जाएगा B square equal to 112 into 196 upon में बी। तो देखो बी क्यूब इधर मल्टीप्लाई होगा तो बी क्यूब, तो 112 इंटू में 196, तो बी इक्वल टू कितना, रूट ऑफ क्यूब रूट, क्योंकि 3 है ना, तो क्यूब रूट ऑफ 112 इंटू 196, ये आपका आंसर आ जाएगा। अब इसको सोल्व करेंगे तो सबसे पहले प्राइम फैक्टर में कन्वर्ट करते हैं। इन दोनों का आपको क्या निकालना है, रूट निकालना है। तो देखिए रूट निकालेंगे तो आ जाएगा आपका कितना, जो भी आपकी वैल्यू है, इनको मल्टीप्लाई करना, आप मल्टीप्लाई करके आप देख सकते हो, जो क्यूब रूट आएगा वो मैं डायरेक्ट आंसर, अपना टाइम खराब ना हो। तो इसका क्यूब रूट कितना आएगा, क्वेश्चन नंबर टेंथ, टेंथ का आएगा इसका 28, कितना आएगा, बी की वैल्यू कितनी आएगी 28। आप सोल्व करना और सोल्व करके फिर क्यूब रूट निकालना, आप कर सकते हो दोनों का मल्टीप्लाई और फिर क्यूब रूट, यानी 28 को 3 बार आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी आपको। अब मुझे चाहिए ए की वैल्यू, तो ए की वैल्यू कितनी 196 अपॉन में बी, बी कितना है 28, कैंसिल आउट करो कितना आएगा 7, तो ए की वैल्यू आ जाएगी आपकी 7। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर। तो उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। बाकी की जो क्वेश्चन अपने वो अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को आप पॉज करके नोट डाउन कर लेना। Thank you so much.